सर्दियों में ज़रूर ट्राई करें प्रोटीन और विटामिन से भरपूर ये नई रेसिपी। तो दोस्तों, आपने हमारी वीडियो का टाइटल पढ़ ही लिया होगा। जैसे कि आप सभी जानते ही होंगे, सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है। अब जैसे ही सर्दियों की शुरुआत होती है, होता क्या है, हम अपने खान पान पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, जिसकी वजह से हमारे शरीर में बहुत सी प्रोटीन और विटामिन की कमी हो जाती है। इसको पूरा करने के लिए आज इस वीडियो में हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं। दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें आधा किलो यानी कि पाँच सौ ग्राम गेहूँ का आटा लेना होगा। इसके साथ ही हमें लेना होगा दो सौ पचास ग्राम makhane, गोंद हमें लेना होगा 150 ग्राम। इसके साथ ही हमें लेने होंगे 10 सफ़ेद इलायची और 200 ग्राम हमें लेना होगा बूरा। 50-50 ग्राम आप ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। इसके साथ ही जैसे कि ड्राई फ्रूट में आप kaju, badam, kismish और मगज का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई और ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। चलिए आप जानते हैं किस तरीके से इस रेसिपी को हम बनाएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों हमें एक कढ़ाई को गैस चूल्हे पर रख देना होगा। जैसे कि कढ़ाई थोड़ी सी गर्म हो जाती है, हमें इसमें गेहूं का आटा डाल देना होगा। तो यहाँ पर हमने इसमें गेहूं का आटा डाल दिया है। इसके बाद हमें गेहूं के आटे को अच्छी तरीके से भूनना होगा। दोस्तों याद रखें, गेहूं के आटे को आपको जलने नहीं देना है। अगर गेहूं का आटा ज़्यादा आप भून देते हैं तो फिर ये खाने में ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। तो जैसे कि हल्का हल्का नीचे तली में लगना शुरू हो जाता है तो आपको गैस की लो को बिल्कुल हल्का कर देना है ताकि आपका जो ये आटा है वो ना जले। तो जैसे कि दोस्तों ये अच्छी तरीके से भुन चुका है, अब हम इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे। दोस्तों आप यहाँ पर देसी घी या फिर जो भी घी इस्तेमाल करते हैं वो घी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद घी डालने के बाद जैसे कि घी अच्छी तरीके से यहाँ पर पिघलना शुरू हो जाता है, आपको इस आटे को दोबारा से अच्छी तरीके से भूनना होगा। दोस्तों इसका फ़ायदा ये होगा कि आटा जो है चिपकना बंद हो जाएगा। तो चलिए हम फटाफट से सभी आटे को आपको अच्छी तरीके से भून कर दिखाते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं आटे का कलर चेंज हो चुका है और जो हमारा घी है ये भी यहाँ पर इसमें पिघल चुका है। अब हमें करना क्या होगा, इस आटे को बाहर निकाल देना होगा, क्योंकि इसे अगर आप ज़्यादा भुनेंगे तो ये जलना शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा आटा अच्छी तरीके से भुन चुका है। इसके बाद हम कढ़ाई में दोबारा से घी डालेंगे, क्योंकि दोस्तों अब हमें जो हमारे पास गोंद और ड्राई फ्रूट हैं उन सभी को हमें अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो हमें करना क्या होगा, घी को अच्छी तरीके से गर्म होने देना है। अब जैसे कि काफ़ी गर्म हो चुका है तो हम क्या करेंगे, इसमें गोंद डालेंगे। तो दोस्तों गोंद को हमें फ्राई करना है। जैसे कि हम इस गर्म घी में गोंद को डालते हैं तो जैसे कि आप खीले खाते हैं ना पॉपकॉर्न, उस तरीके से ये फूल जाती हैं। तो इसको आप अच्छी तरीके से फ्राई कीजिए। तो जैसे कि दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारा गोंद है अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। अब जैसे कि ये फ्राई हो जाता है, इसको हमें बाहर निकाल लेना है। तो ये काफ़ी कुरकुरा हो जाता है फ्राई होने के बाद। अब दोस्तों गोंद को हमने अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। इसके बाद हमारे पास जो मेवा है उस मेवा को भी हमें अच्छी तरीके से फ्राई करना होगा। तो चलिए दोस्तों हमने सभी मेवा को डाल दिया है घी में और इसके बाद हम अच्छी तरीके से इसको भी फ्राई करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं सभी मेवा यहाँ पर अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, क्योंकि दोस्तों ये कुरकुरी हो जाती है जब आप इसे घी में फ्राई करते हैं। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं।
इसके बाद दोस्तों हमें दोबारा से घी को डालना होगा कढ़ाई में। इसके बाद दोस्तों हमें ताल makhane, जो हमारे पास makhane होते हैं, उस मखानों को हमें अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो हम सबसे पहले घी को गर्म करेंगे और जैसे कि घी गर्म हो जाता है इसके बाद हम मखानों को घी में डाल देंगे। और इसके बाद जैसे कि आप मखानों को फ्राई करेंगे, ये भी makhane अच्छी तरीके से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे हो जाते हैं। तो मखानों को भी आप अच्छी तरीके से फ्राई कीजिए और ये ज़्यादा टाइम भी इनको नहीं लगता है फ्राई होने में। और अगर दोस्तों आप घर पर ऐसे ही जैसे कि आपको कभी भूख लग जाती है तो आप मखानों को फ्राई करके भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और आपकी सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। अब दोस्तों हमें करना क्या होगा, हमें गोंद को बारीक बारीक पीसना होगा। इसके लिए दोस्तों हम मिक्सी के जार में गोंद को डाल देंगे और इसके बाद इसको बारीक बारीक पीस लेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप देखेंगे हमने गोंद को पीस लिया है, लेकिन दोस्तों याद रखें गोंद को ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। वैसे भी ये गोंद जो है ज़्यादा बारीक पिसता भी नहीं है। तो हमें करना क्या होगा, इस गोंद को हमें आटे में मिलाना होगा। तो चलिए हम सभी गोंद को आटे में मिला देंगे। तो जैसे कि दोस्तों हमने सभी आटे में इस गोंद को डाल दिया है। इसके बाद हमारे पास जो मेवा है जो हमने फ्राई की थी उसको भी हमें इस आटे में डाल देना होगा। तो चलिए हम सभी मेवा को इस आटे में डाल देते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर makhane भी इसमें डाल देते हैं। तो चलिए हमने मखानों को भी पहले से फ्राई कर रखा है। अब दोस्तों सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे बूरा। तो दोस्तों अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप इसमें ज़्यादा बूरा डालें, अगर आप कम मीठा खाते हैं तो आप इसमें ज़्यादा बूरा ना डालें। तो इसके बाद जैसे कि आप इसमें बूरा डाल देते हैं, अब हमें करना क्या होगा, इन सभी चीज़ों को हमें आपस में मिक्स करना होगा। तो मिक्स करने के लिए हम चम्मच से इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। और जैसे कि दोस्तों आप इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं, आपका ये विटामिन और प्रोटीन से भरपूर नई रेसिपी बनकर तैयार है। तो दोस्तों आप इसे winter season में ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है आपके लिए। आप दिन में से दो तीन बार खाकर जरूर try करें क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, आपके घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो हमारी आज की ये रेसिपी आपको कैसे लगी आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर आपको ऐसी और रेसिपी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you for watching.